नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले हम यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। कल का प्रश्न था कि भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य बाजार मूल्य से होता है। चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए ज्यादा, ऑप्शन बी कम, ऑप्शन सी बराबर, ऑप्शन डी परिस्थिति पर निर्भर करता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ज्यादा होता है। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है रीजनल प्रायोरिटीज। और इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है शंघाई सहयोग संगठन सदस्य देशों के शासन प्रमुख की बैठक, जिसकी मेजबानी पहली बार भारत के द्वारा की गई। अगर हम बात करें शंघाई सहयोग संगठन की, तो यह एक स्थायी अंतर सरकारी संगठन है जिसका पहले नाम था शंघाई फाइव और इस शंघाई फाइव का गठन किया गया था 1996 में, जिसमें रूस, चीन, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान और ताजिकिस्तान देश शामिल थे। 2001 ईस्वी में इस संगठन का नाम एससीओ हुआ, जब उज्बेकिस्तान का इस संगठन में प्रवेश हुआ। 2017 ईस्वी में भारत को इस संगठन के सदस्य देश का दर्जा प्राप्त हुआ। इस वर्ष शंघाई सहयोग संगठन की दूसरी बैठक भारत में हुई। पहली बैठक का आयोजन मास्को में किया गया था। इन दोनों बैठकों का आयोजन वर्चुअली किया गया है। दूसरी बैठक जिसका आयोजन भारत के द्वारा किया गया, तो बैठक के समापन पर छियासठ बिंदुओं के साथ संयुक्त घोषणा को जारी किया गया। इस छियासठ बिंदुओं वाली संयुक्त घोषणा का मुख्य उद्देश्य शंघाई सहयोग संगठन के क्षेत्र में कोविड नाइनटीन के सामाजिक, आर्थिक, वित्तीय और खाद्य परिणामों से निपटने के लिए 2021-22 में व्यवहारिक उपायों से संबंधित योजना का विकास करना है। सदस्य देशों ने बहुपक्षीयता और यूएन चार्टर पर अपनी प्रतिबद्धता जताई और सदस्य देशों ने इस तथ्य को भी स्वीकार किया है और स्वागत किया है कि अब एससीओ अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आधुनिक प्रणाली में प्रभावी और उत्तरदायी भागीदार की भूमिका निभा रहा है। एससीओ की यह दूसरी बैठक जिसका आयोजन भारत में किया गया, यह प्रधानमंत्री के परिषद वाली शासन प्रमुख के मध्य आयोजित हुआ, परंतु संसदीय लोकतंत्र और पूर्व सोवियत ब्लॉक और चीन, इन दोनों में प्रधानमंत्री पद के प्रोटोकॉल के अंतर के कारण भारत के प्रधानमंत्री एससीओ की इस बैठक में शामिल नहीं हुए।
भारत के प्रधानमंत्री का प्रतिनिधित्व किया भारत के उपराष्ट्रपति ने, जिन्होंने इस बैठक में सीमा पार आतंकवाद के मुद्दे को उठाया। उपराष्ट्रपति ने पाकिस्तान को निशाना बनाते हुए सीमा पार आतंकवाद को एससीओ क्षेत्र में सबसे बड़ी चुनौती बताई। तो भला पाकिस्तान कैसे पीछे रहता? तो पाकिस्तान के प्रतिनिधि ने जम्मू कश्मीर को संबोधित कर राज्य प्रायोजित आतंकवाद से निपटने की आवश्यकता पर बल दिया। अब यहां पर एक रोचक तथ्य यह है कि शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसा दुर्लभ फोरम है जहां क्षेत्रीय गैर आतंकवाद संरचना के अंतर्गत संयुक्त अभ्यास का आयोजन किया जाता है, जिसमें भारत और पाकिस्तान भी भाग लेते हैं। परंतु दोनों देशों ने आज तक आतंकवाद के मुद्दे पर मंच साझा नहीं किया है। परंतु अंतिम संयुक्त घोषणा पत्र में भी आतंकवाद से संबंधित कोई कथन नहीं आया। अंतिम संयुक्त घोषणा पत्र यह मुख्य रूप से केंद्रित था व्यापार और आर्थिक मुद्दे पर, परंतु वन बेल्ट वन रोड पहल पर भारत को छोड़कर शेष सभी सदस्य देशों ने इसका समर्थन किया। अब यह सही है कि एससीओ के सदस्य देशों के बीच विचारधारा के स्तर पर अंतर है, परंतु इसके बावजूद भारत सरकार के द्वारा एससीओ ग्रुप की प्रमुखता को बनाए रखा गया है। यहां तक कि भारत के द्वारा इसे एशियन नाटो की संज्ञा भी दी गई, भले ही यह संगठन रक्षा सहयोग से संबंधित नहीं है। भारत सार्क, बीबीआईएन यानी बांग्लादेश भूटान इंडिया नेपाल इनिशिएटिव और आरसीईपी में अपनी सक्रिय भूमिका को नहीं निभा रहा है, परंतु एससीओ सहित अन्य क्षेत्रीय संरचना या संगठनों में भारत अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को निभा रहा है। अगर एससीओ की बात करें हम, तो यह भारत को व्यापार और रणनीतिक क्षेत्रों में मध्य एशिया से संपर्क बढ़ाने की सुविधा प्रदान करता है। इसके अलावा एससीओ भारत को चीन और पाकिस्तान के साथ द्विपक्षीय वार्ता के लिए भी प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराता है। हाँ, यह अलग बात है कि पिछले पांच साल से पाकिस्तान के साथ भारत का कोई संवाद नहीं हुआ है, परंतु इस वर्ष आयोजित एससीओ की प्रथम बैठक में भारत के रक्षा मंत्री और भारत के विदेश मंत्री ने चीन के रक्षा मंत्री एवं विदेश मंत्री से बातचीत की थी। बावजूद इसके कि दोनों देशों के बीच सीमा गतिरोध जारी है। अब महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि एससीओ भारत की भू राजनीतिक संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है, साथ ही नई दिल्ली को पश्चिमी देशों के साथ अधिक मजबूत संबंधों को बनाने में एससीओ काउंटर पॉइंट की भूमिका निभाता है। एससीओ की मेजबानी जो भारत ने की है, इन्हीं संबंधों को विकसित करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है।
तो इस प्रकार इस संपादकीय के द्वारा हमने एससीओ के हाल की बैठक पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है इन हर नेम। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर फर्स्ट में शामिल विषय सामाजिक सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है नेम प्लेट। मामला यह है कि उत्तराखंड राज्य के पौड़ी गढ़वाल जिला प्रशासन ने परिवारों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया है कि वो अपने घरों पर बेटी के नाम का नेम प्लेट यूज करें। अब यहां पर बात यह है कि नाम में क्या रखा है, तो नाम में रखा है पितृसत्तात्मक समाज में महिलाओं को बचपन से ही यह बताया जाता है कि उसके अपने नाम की कोई पहचान नहीं है, क्योंकि विवाह के बाद लड़की का नाम और उपनाम परिवर्तित हो जाता है और ज्यादातर लड़कियां पति के परिवार के नाम का ही प्रयोग करती है। इतना ही नहीं, किसी किसी समुदाय में तो लड़की का पूरा का पूरा नाम ही बदल जाता है। यह संकेत है किस बात का कि एक सामाजिक इकाई से दूसरी सामाजिक इकाई में लड़की के संक्रमण का। भारत में व्यापक रूप से सांस्कृतिक विश्वास, रीति, संगीत और सिनेमा में यह बात जुड़ी हुई है कि लड़की पराया धन होती है और लड़की की किस्मत में पिता के घर में जो स्थान उसने लंबे वर्षों से बनाकर रखा है और पिता के घर पर जो उसका अधिकार है वह स्थायी नहीं है बल्कि अस्थायी है। तो जिला प्रशासन के द्वारा यह जो पहल की गई है, तो सरकार को यह आशा है कि लैंगिक अधिकार और महिलाओं के संपत्ति संबंधी जो अधिकार है उसके प्रति समाज में जागरूकता का निर्माण होगा। वास्तव में महिला के नाम को भारतीय घर में स्थान बनाने में संघर्ष करना पड़ता है और यह इशारा करता है कठोर आर्थिक तर्क का, जिसमें विवाह का अर्थ पुरुष की संपत्ति और परिवार की संपत्ति में वृद्धि करना है, ना कि महिला के वित्तीय हालात में सुधार करना है। भले ही कई ऐसे प्रगतिशील कानून बन चुके हैं या प्रगतिशील परिवर्तन हो चुके हैं, परंतु अभी भी आर्थिक कुतर्क जो प्रस्तुत किया जाता है, ये प्रगतिशील परिवर्तन उसके समक्ष पर्याप्त नहीं है। भले ही महिला को अब यह अधिकार मिल चुका है कि वह पिता की संपत्ति पर दावा कर सकती है, परंतु अभी भी उसे सामाजिक वैधता नहीं मिली है। परंतु अध्ययन यह भी कहता है कि संपत्ति संबंधी स्वामित्व जो महिला को मिला है उससे घरेलू हिंसा में कमी आई है। तो नेम प्लेट की यह जो नई पहल पौड़ी गढ़वाल प्रशासन के द्वारा प्रारंभ की गई है, महिला के अस्तित्व और महिला अधिकार से संबंधित तुरंत कोई सकारात्मक परिणाम ना दे, परंतु महिला के बेहतर भविष्य निर्माण में यह नई पहल प्रारंभिक भूमिका जरूर निभाएगा।
अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है मेंड एंड रिपेयर। इस संपादकीय को भी लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय अर्थव्यवस्था एवं योजना के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है केंद्र सरकार की राजकोषीय स्थिति। संपादकीय के अनुसार राजकोषीय स्थिति में सुधार के लक्षण दिख रहे हैं और यह बात क्यों कही जा रही है? यह इसलिए कही जा रही है क्योंकि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के डेटा को सार्वजनिक किया गया है, जिसमें 2020-21 वित्तीय वर्ष की पहली छमाही के संकुचन के बाद अक्टूबर महीने में केंद्र सरकार के सकल कर संग्रह में सकारात्मकता दिख रही है। और यह जो सकारात्मकता दिखी है वह राशि कितनी है? वह है 8.75 लाख करोड़ रुपीस, जिसका कारण है अप्रत्यक्ष कर संग्रह में वृद्धि और आयकर संग्रह में वृद्धि। और यह कर संग्रह पिछले वर्ष के अक्टूबर महीने की तुलना में 1.76 लाख करोड़ रुपीस कम है। कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के डेटा के अनुसार केंद्र सरकार के अक्टूबर महीने में सकल कर संग्रह में 17% की वृद्धि देखी गई है और अप्रत्यक्ष कर संग्रह की अगर हम बात करें तो उसमें 23.6% की वृद्धि देखी गई है और यह वृद्धि हुई है सेंट्रल जीएसटी, एक्साइज और कस्टम संग्रह में वृद्धि के कारण। और इनमें वृद्धि का कारण है उपभोग की क्रियाकलाप में वृद्धि का होना। वहीं अगर प्रत्यक्ष कर की हम बात करें तो प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत व्यक्तिगत आय कर में 16.6% की वृद्धि हुई है, जबकि निगम कर में अभी भी संकुचन जारी है। हालांकि संकुचन की दर पहले की तुलना में कम हो रही है, जबकि विनिवेश और गैर कर राजस्व के क्षेत्र में अभी भी चिंता कायम है। अगर विनिवेश की बात करें तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में सरकार का लक्ष्य है 2.1 लाख करोड़ रुपीस, जबकि इस वित्तीय वर्ष के शुरुआती सात महीने में सरकार के द्वारा जो राशि प्राप्त की गई है वह लक्ष्य की तुलना में अत्यंत ही कम है। वहीं अगर गैर कर राजस्व की हम बात करें तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में जो बजट का लक्ष्य है उसका मात्र एक तिहाई शुरुआती सात महीने में प्राप्त किया गया है, जबकि पिछले वित्तीय वर्ष के शुरुआती सात महीने में गैर कर राजस्व का जो बजट लक्ष्य था उसका बहत्तर प्रतिशत प्राप्त किया जा चुका था। कर प्राप्ति में सुधार के बावजूद केंद्र द्वारा राज्य को राजस्व हस्तांतरण जो सितंबर महीने में किया गया था, तो सितंबर महीने की तुलना में अक्टूबर महीने में केंद्र द्वारा राज्य को कम राजस्व हस्तांतरण किया गया। एनएसओ यानी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा जारी चालू वित्त वर्ष के दूसरी तिमाही के जीडीपी आंकड़ों से हमें यह पता है कि सरकारी व्यय में गिरावट हुई है, परंतु अक्टूबर में इस प्रवृत्ति में परिवर्तन हुआ है।
और केंद्र सरकार के व्यय में 9.5% की वृद्धि हुई है। केंद्र सरकार के द्वारा कई राहत पैकेज की घोषणा की गई है, परंतु इसके बाद भी सार्वजनिक व्यय में जितनी बढ़ोतरी होनी चाहिए थी उतनी बढ़ोतरी नहीं हुई है। और अगर सरकार ने चालू वित्त वर्ष में बजट व्यय का जो लक्ष्य रखा है और अगर उस बजट व्यय लक्ष्य को पूरा करती है तो इससे नवंबर से मार्च महीने की अवधि में सरकारी व्यय में 33.7% की वृद्धि होगी, जो अर्थव्यवस्था को सकारात्मक आवेग प्रदान करेगा। तो इस प्रकार आज के संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में हमने तीन महत्वपूर्ण संपादकीय पर चर्चा की। जरा इस प्रश्न पर विचार कीजिए। निम्न संगठनों को उनकी स्थापना वर्ष के आधार पर पहले से अंतिम के क्रम में सजाएं। पहला ब्रिक्स, दूसरा शंघाई सहयोग संगठन, तीसरा एशियाई विकास बैंक और चौथा सार्क। सही विकल्प का चयन करें। ऑप्शन ए तीन चार दो एक, ऑप्शन बी एक दो तीन चार, ऑप्शन सी चार तीन दो एक और ऑप्शन डी दो तीन एक चार। यह रहा दूसरा प्रश्न कि शंघाई सहयोग संगठन के उद्देश्यों को रेखांकित करते हुए भारत के संदर्भ में इसकी उपयोगिता बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.